मैं हिंदुस्तान से महबत करती हूँ, मैं अपने भारत से महबत करती हूँ, इस भूमी से महबत करती हूँ, इस भारत की मिट्टी से महबत करती हूँ, मैं अल्ला का कुरान मानती हूँ और मैं रसूल की सुन्नत मानती हूँ, मैं मुल्ला का फत्वा नहीं मानती हूँ और मैं कि वज़ा से इस विजट में थोड़ा सा भी प्रॉब्लम होने वाला है तो रती भर का 1.0.1 परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है आप अटके पड़े हैं कि हमने तो भाई 11 साल की बच्ची से शाद निकाह करना है क्योंकि उसका पिरियेट हो गया है हमने तो चार श आउनके पाकिस्तान की अदाकाराओं से ले करके जो बाजर में लड़कियां चलती है ना उनको भी हिंदुस्तान के हिदू लड़के बहुत फ़संदा आते हैं क्यों पहसंदा आते हैं किूंकि वो चार दीविए एक बिस्तर पर नहीं रखते है हो सिर्फ एक ही बीई के सा साथ मान समान के साथ जिंदेगी गुजारते हैं अब आपकी सीमा हैदर चली आई नेपाल के जरीए अपनी मुहबत को पाने के लिए सचिन को पाने के लिए और सनातनी स्टर नेंदर मोदी साहब जा रहे हैं फ्रांस के विजट पे इससे पहले यूएस का फिर उससे पहले इ कि ट्रोल हो रहे है आपके पाकिस्तान के प्राइम निस्टर ट्रोल नहीं हो रहे हैं उन्होंने बहुत घटिया बत्तमीजी वाली हरकत की ही थी इसमें ट्रोल होने की क्या बात है बहुत घटिया हरकत किया था उन्होंने एक महीला के हाथ से छाता छीन लेना फिर उसको भी तो दूसरे देश की महिलाओं को भी वैसे ही अत्याचार करेंगे जैसे अपने देश की महिलाओं को वो करते हैं डिप्राइब जैसे अपने देश की महिलाओं को एमपावर करने का कभी भी पाकिस्तान ने नहीं सोचा, अपने देश की महिलाओं को पढ़ाने का शिक्षत करन यह वहां की सरकार ने कभी नहीं सोचा तो क्या सोचें कि वो वह दूसरे देश में जाकर कि वह बत्तमीजिान करेंगे यह नहीं हुए थे वो उनको उनकी बेजा हर्कत बत्तमीजी हर्कत बताई गई कि ये जो हरकत उन्होंने बत्तमीजी वाली की है ये नहीं किया जाता है एक महीला को बहुत सम्मान मान और अदर दिया जाता है ठीक है आपका वो ट्रोल वाला वर्ड का मैंने रिखाई दिया है नहीं मैं उसमें पाकिस्तान साइड से कुछ लोगों का इवन जो पारे प्राइम मीस्टर उनकी पार्टी का ये स्टांस रहा है कि अपना काम खुद अपने हाथ से करना चाहते थे पीम साहब जिसकी वज़ा से उन्होंने सोचा कि मैं वो अम्ब्रेला को पकनो और खुद अपना काम मैं करूं शायद उन्होंने इस सैंस में वो अम्रेला ल पर छोड़ दो और अंब्रेला उसे चीन लो कोई बात नहीं है अब जो जहां जैसी आप प्रिंगिंग जिसको मिले की वो वैसा ही करेगा ना थोड़े ही वो हर कोई हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री की तरह थोड़ी हो जाता है कि अपना रेंकोट कुछ पहन कर जाएगा अ इसी भी फॉरिणर को चीफ गेस्ट बना करके या गेस्ट ऑफ और बना करके नहीं बुलाता है यह मात्र मेरे भारत के प्रधान मंत्री है यह मात्र मोदी जी है जिनको फ्रांस ने अपने नाशनल डे पर सेलिब्रेशन में उस नाशनल डे के सेलिब्रेशन में ऐसा पापुआ में देखा हमने जैसे हिरोशिमा में देखा हमने जैसे और भी कई सौधी आर्बिया में देखा कई देशों में हम ने देखा कि भारत के परधानमंतरिजी के लिए रट कारपेट बिष्टा है एक इस तोपो सिट्वेशन होता है खुद President और Prime Minister जो होते हैं देश के वो उनको receive करने के लिए आते हैं, भारत का जंडा लगी हुई एक गारी आती है, उनको ले करके जाती है, भारत के प्रधान मंत्री का चहरा और मोधी जी, मोधी जी लिखा हुआ, एक बलून और जंडा लहराया जाता है, तो ये सारी चीजे और य यूएस हो, चाहिए वो पापुआ हो, चाहिए वो हिरोशिमा हो, चाहिए वो कुछ कोई भी कंट्री हो, तो यहां भी फ्रांस में भी हमको देखने को मिलेगा, और हमें देखे स्टार्टिंग में ही पता चल गया है, कि as a guest of honor बुलाया जा रहा है, चीफ गेस्ट, फ्रांस के नाशनल डे पर चीफ गेस्ट करके बुलाया जा रहा है, अब पाकिस्तान को ना तोर बुलाया, नहीं जा रहा है, साथ ही साथ बहुत major deals हैं, जो करने जा रहे हैं, जिनका आगे हम discuss करेंगे, लेकिन एक चीज मैं यहां पर कहना चाहूंगा, जो कि मैं पाकिस्तान में साथ, बड़ी अबादी वाले कंट्री के साथ relation बेहतर करके trade करना चाहती है, अदर्वाइस कोई ऐसा issue नहीं है, तो आप इसके उपर as Indian क्या कहेंगे, कि आप अबादी आपकी ज्यादा है, market बड़ी है, तो शायदी इस वजह से आपको value दी जा रही है, अब यह मैं और debate कर रहे है, और issues पे, आपका कोई फाइदा नहीं है, उससे आपका कोई फाइदा नहीं है, या मेरा कोई फाइदा नहीं है, मेरा फाइदा publicity का है, और आपका भी फाइदा publicity का है, कि आपका channel और renowned हो, इसलिए आप हम जैसे speakers को ले करके आते हैं, तो इससे एक रिष्टा तो बंध गया है ना चाहे speaker और anchor का ही हो रिष्टा तो बंध गया है ना तो देखिए पाकिस्तान जगा जाकर करके कटोरा फैलाने की जो फित्रत और नेचर है वो तो हिंदुस्तान की है नहीं हिंदुस्तान बहुत तरक्यावता देश है हिंदुस्तान की GDP 7.2% है हिंदुस्तान का defense position पर है हिंदुस्तान में जितने भी जो economical graph है वो अभी बहुत उचे जा चुके हैं हिंदुस्तान की GST का आंकड़ा आप टच नहीं कर सकते है हिंदुस्तान में जितने भी technical काम हो रहे हैं digital काम हो रहे हैं इसको आप लोग सपने भी नहीं सोच सकते हैं अभी पाकिस्तान के लिए तो हम अगर वहां पर जा रहे हैं हमारे भारत के परदान मंत्री वहां पर जा रहे हैं तो definitely उस मान समान honor के साथ साथ कुछ तो उस पड़ा सा raw तरीके से बता देती हूं ताके पाकिस्तान के वीवर्स को अच्छे से समझ में आ जाए पढ़े लिखें लोगों के बीच में पढ़ा लिखा ही बैठता है और जाहिल को जाहिल की ही surrounding अच्छी लगती है जैसे कुत्ते के भीड में कुत्ता ही बैठता है और शे development की बात होती है अच्छी चीजों की बात होती है environment की बात होती है growth की बात होती है अब आते हैं कि वहां पर जो भी बाते हो रही है उसमें दिली और पैरिस को किस तरीके से defense security में strong किया जाएगा इस बारे में बात हो रही है एक तरक्याफता देश मिल रहा है और एक technical देश म मिल रहा है तो अच्छी और खुबसूरत और डेवलप वाली बात ही होगी ना अब आपके पाकिस्तान के परधान मंत्री की तरह कटोरा लेकर करके तो सब नहीं चला जाएगा ना हम तो तरक्की की बात करते हैं क्योंकि यह हमारा जो हिंदुस्तान है वो तरक्की आफता द की भी जरूरत पढ़ती रहती है क्योंकि खुजली जलन हसद यह सब पाकिस्तानों का जनमसिद अधिकार है अब यह कहेंगे कि भाई अभी तो फ्रांस में इतना कुछ हो रहा है पर उसका एक भी एफेक्ट इस विजट में नहीं होने वाला है और फ्रांस के गवर्मेंट पहले ही पाकिस्तानियों को वार्न कर दिया है तुमारा आना तो बैन है मेरे देश में अब न्यूज नहीं मिली उन्हेंverse में अभी ता खबर नहीं देखी कि पाकिस्तानियों हो गए मेरे बलता रहा है इसको ब्यूंस में यह खुजली मची है या उनको हसद और जलन और छोटा सा हाट इटाइक आ रहा है कि वो फ्रांस के का जो भगदर मचाया है मुसल्मानों ने घुसपैटी है मुसल्मानों ने उसकी वजह से इस विजिट में थोड़ा सा भी प्रॉब्लम होने वाला है तो रक्ती भर का 1.0.1 परसंट भी प्रॉ कोवल जी पहले ही वहां पर विजिट करके सब कुछ देख चुके हैं अच्छा मैं यहां पर आपकी बात कटी यह कहना चाहूंगा कि यूएस के विजिट पे बीजिनसमें गिये मोदी जी के साथ वहां पे डिनर और बिजनस रिलेटिड डिल हुई अभी भी खबर के मताब कि उसमें CEO, इंडिया के जो CEO है, वो मोदी जी की टीम का हिस्सा होंगे, यह क्या Mission है मोदी जी का, कि बड़े बड़े countries में जा रहे हैं, प्रोजेक्ट कर रहे हैं, और फिर उनको अपने country में लेकर आ रहे हैं, इसके पीछे आप क्या समझती हैं, कि यह मोदी जी का vision है या फिर उनकी मजबूरी है दूसरे countries की मुझे आप एक बात बताएं कि अगर आपकी गाड़ी में तेल ना हो तो धक्का दे करके आप कितने दिन चला पाएंगे कितने समय तक चला पाएंगे थोड़ा सा इसका मतलब है कि हिंदोस्तान की गाड़ी में तेल है इसलिए सारे देश जब हिंदोस्तान से मुलाकात करते हैं तो उनसे कनेक्ट हो जाते हैं और उनके साथ अपने बिजनस को आगे बढ़ाना चाते हैं मेड इन इंडिया के बारे में रफ 그냥 के टेक्निक को में इस्तिमाल करना चाहती है फिद्स्तान में बहुत इंटियजंट लोग होते हैं उनके उनके व्यूस जानना चाहती है उनके बिजनस प्रेंपर्टिंस एक का वैल्यू इसका आया ह्मियत सब कुछ बहुत अलग है बिलकुल मैं इस बात से अगरी करता हूँ और अब मैं अगरी करूँ या ना करूँ पाकिस्तान से कोई अगरी करे या ना करे, इंडिया इन चीजों को शायद बिलकुल अपने सामने नहीं रखता है इंडिया की नजर जहाँ पे है वो पुरी दुनिया देख रहे है आने वाले टाइम में और बहुत तेरी से आบ या खबर सुनने में आती हैं कि आने वाले टाइम में तीसरी एकानमी बनने वाला है, आने वाले टाइम में तीसरी एकानमी बनने वाला है, मैं हुद ये चाहूंगा कि हमारा नेवर है, तीसरी एकानमी के पहली एकानमी बने शायद फाइदा हमें ही होगा, लेकिन जहां पे नेगिटिव माइंडिड अग सोच को बदलेंगे कैसे बदल सकते हैं कियोंगे मैं यह चाहता हूं कि सोचust alter है cSN 2016 कि किशेंव बदल रिएगा अगर आप वैतिकत है अगर अपने बारे में बात कर रहें पॉर्सनल आप चानल पर, हर एक छो टे बड़े चानल पर मोड़िभक्ती की ही बात चल रही है भारत के भारत के अचीवमेंट, भारत के इंप्रूपमेंट, भारत के डेवलमेंट के नहीं रही है लेकिन आपकी सरकार अटकी हुई है जिन्ना के जमाने से आपकी सरकार जहां अटकी थी वहीं अटकी पड़ी है और वो देश कभी तरक्की नहीं कर सकता जो देश शिक्षत ना हो जिस देश में महिलाओं का सम्मान ना हो जिस देश में महिलाओं को शिक्षत ना किया जाए उ और वो मुसल्मान, चाहे वो पाकिस्तान का हो, चाहे वो हिंदुस्तान का हो, या किसी भी मुसलिम कांट्रीज का हो, जब तक वो ये ना चाहले कि मुझे इंप्रूव होना है, मुझे शिक्षित होना है, मुझे मेरी भलाई सोचनी है, तब तक वो देश और वो मुसल्मान पाएगा और कभी तरक्की से अट्राक्ट नहीं हो पाएगा आप अटके पड़े हैं कि हमने तो भाई 11 साल की बच्ची से शाद निकाह करना है क्योंकि उसका पिरियर्ट हो गया है हमने तो चार शादी करनी है क्योंकि सुन्ना में है हमने तो भाई हलाला करना है क्योंकि शर् गिर रहा है क्योंकि हिंदुस्तान के मुसल्मान हिंदू सिक इसाई पंजाबी उडिया सबके सब अकैडमिक क्वालिफिकेशन लेते हैं और उसके साथ साथ अपना जो मजब है उसको भी मानसंबान देते हैं मजब क्या है हमारे घर के अंदर आने के बाद पता चलता है कि मैं मुसलिम हूँ कि मैं हिंदू हूँ पर जब मैं कोड जाती हूँ जब मैं पॉलिटिकल मीटिंग में जाती हूँ जब मैं अवेरनेस सेमिनार्स में जाती हूँ जब मैं बच्चों के पास जाती हूँ तो मैं स बहुत ही इंट्रेस्टिंग और मेरे माइंड में जो क्वेस्टन है वो आपसे करने वाला हूँ आपको अगर बहुतर लगे आप उसका अंसर करिएगा एक स्वाल तो ये है कि जो आपसे मैं गुफ्तकू करता हूँ हमारा दूसरा तीसरा सेशन है मुझे ऐसा फील होता है कि इंडिया वाले या आपकी पर्सनली बात करें शायद आप पाकिस्तान से नफरत करती हैं पाकिस्तानियों से नफरत करती हैं क्या ऐसा कुछ है या आपकी क्या उपिनियन है इसके उपर मुझे ऐसा फील हुआ आप हमारे वियत्तिकत जिंदगी में जिस चीज़ का कोई वजूद नहीं होता है ना हम उससे नफरत करते हैं ना हम उससे महबत करते हैं शायद आपको जवाब मिल चुका होगा ठीक है अच्छा मैं एक और चीज़ जब पाकिस्तान से आपने भी बोला कि राल टपकती है इंड प्रत फिला रहा है अगर कोई तारीफ करता है लैट्स पोस्ट तो यह कहा जाता है कि जी उन्हें देखके जूंस है आप कहने के राल टपक रही है मोदी जी को देखके या इंडिया की डवैलपमेंट को देखके तो हम मतलब अगर एप्रिशेट करें या हम लैग अगर उस्तान के हिंदू लड़के बहुत पसंद आते हैं क्यों पसंद आते हैं क्योंकि वह चार बीवियां एक बिस्तर पर नहीं रखते वह सिर्फ एक ही बीवी के साथ मान सम्मान के साथ जिंदेगी गुजारते हैं अब आपकी सीमा है दर चली आई नेपाल के जरीए अ इस्त सनातन धर्म की अब आते हैं कि लार टपकना या जेलिस होना जब आपके आपके पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के साथ वीडियो कॉन्फरेंस पे बैठते हैं तब तो मुझ बंद हो जाती है तब तो बिचारे थाइंक्यू थाइंक्यू बोल करके निकल पड़ते हैं और उसके बाद जब पाकिस्तान की गली कुछों में जब वो तक्रीर करते हैं तो कहते हैं कि बहुत चंद दिनों में हमारा पाकिस्तान इतना तरक्याफ़ता हो जाएगा कि हम दूसरे देशों को हम खर्ज दिया करेंगे तो इस इस काइंड ओफ जैलिस ना मतलब यह ऐसे बहुत से नार है जो पाकिस्तान में लगाए जाते हैं और इंडिया का नाम लेकर बहुत सी ऐसी चीजह हैं जो जिस बाट से करूंगी कि आकर देखिए इमरान खान जब परदान मंतरी था आपके पाकिस्तान में तब की बात कर रही हूं कि एक लड़की को लड़की के कपड़े बीच चौराहे पर फाड़े गए थे लाहूर की बात है शायद बीच चौराहे पर क्योंके रात के दस बजे के बाद वो लड़की निकली थी शायद किसी काम से और उसके कपड़े फाड़े ग होता है क्यों आज अभी रात का एक बज रहा है मैं अभी आए हूं अपनी मिटिंग और कॉंफरेंस कंप्लीट करके मेरे कपड़े तो किसी ने नहीं फाड़े और अगर भटे मेरे कपड़े तो कानून ऐसी सजा देगा कि पूरी जिंदेगी उन मर्दों की जिंदगी हराम हो जाएगी जहन्म हो जाएगी दिजस फॉल हिन्द्वायं यहां कॉरियो टेंस फैर नजर उठाने नहीं देती है किसी को जो उठाता है उसको कड़ी से कड़ी सजा दी जा यही रेजन है । बिल्कुल मैं समयता हूं कि देखें ये रेप के केसी हो या हरास्मेंट के केसी हो मैं ये बिल्कुल फेरली ये कहना चाहूंगा कि अपना ये हर कंट्री में इंडिया हो पाकिस्तान हो या कोई भी कंट्री ऐसा हो वहां पे ये केसी होते हैं मतलब अगर आप ये कहें कि पाकि महिस्तान का इमेज खराब हुआ, हवातीन के दिन उदारी हुई दिन, दुखा उनका, यह चीज़ें हमें देखने की ज़रुत है, लेकिन यह चीज़ें तो हर कंट्री में हैं, मैंने आपको कहा ना, हर कंट्री इस में होते हैं, अच्छे और बुरे इनसान हर एक जगा होते ह जब एक family में घर में अच्छे और बुरे होते हैं पर होता क्या है कि कुछ countries होती हैं जो ऐसी चीजों को हवा दे करके और बढ़ाती हैं मर्दों को और criminals को ऐसे ऐसे गंदित मचाने वाले मर्दों को और हवा देती है पर हमारे हिंदोस्तान में देवियों की पूजा की जाती है हमारे हिंदोस्तान में हमारे भारत के परधान मंत्री चोटी चोटी बच्चियों का पूजा में पैर खुद से अपने हाथ से धोते हैं हमारे हिंदोस्तान में सबसे ज्यादा देवियां होती हैं जिनको पूजा ज आता है तो इस हिंधुस्तान ओरत का सम्मान औरत का मान आरत की इसत ओरत का मरतबा सर्व प्रथच में भाई हमारे हंदुस्तान में और प्रेसिडंट ऑफ इंडिया मिनिस्टर और हते मायन को साम सवत्त जैसी Prime Minister रह चुकी है हमारे हमारे हिंदोस्तान में जासी की राणी जैसी रह चुकी है अगर आप पीछे चले जाईएगा तो मैं कितनी कहानियां आपको बता सकती हूँ ठीक है वोमिन्स इंपावर्णी के बारे में एजे पाकिस्तानी उस कंट्री को सलूट करता हूँ और सलूट करना भी चाहिए मैं एक चीज़ मुझे बताईएगा कि जैसे अभी इंडिया और फरांस अगर बात की जाए जॉइंटली मिल के एक्सपोर्ट करने जा रहे हैं वैपन्स को मतलब डिफेंस वैपन को एक्सपोर रहे हैं और डूसरे कंट्री के साथ मिलके बाढ़ रहे हैं आने वाले टाइम में क्या आप यह इंपोर्ट बिल्कुल बंद करके एक्सपोर्ट पर काम करने वाले यह तो हमरे सुपीरियर और का काम होता है और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसको हम चैनल के जरिया हम बता नहीं सकते हैं जयसे एक उधारन मैं आपको दे सकती हूँ एक उधारन एक एक साल करें तक हम यह सुनते रहे पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान ने अगर यह जो रहे अगंण। बॉम से उड़ा देंगे, तो हमारे इंदोस्तान में कॉंग्रेस की सरकार थी, बड़ी मोन वरत वाली सरकार थी, बड़ी चुपचाप रहती थी, पत्थरवाज भी अपना पत्थरवाजी करते थे, कश्मीरी पंडितों पर भी अत्याचार हो जाता था, क्योंकि उनको मुसल मुसलमान वोट चाहि에 था, इसलिए यह मुसलमानों को हवा देते रहते थे, लेकिन जब मोदी जी की सरकार आई, तो जब अगनी फाइफ और मुर्मुगाव आया तो क्या उससे पहले हमने परचार किया उससे पहले हमने एड किया उससे पहले हमने कोई बहुत बड़ी-बड़ी बाते बोली नहीं बोली न सडेली आया अगनी फाइफ और मुर्मुगाव और अभी आपकी शाधिया मरी जो ह उनके मुह में लग गया अब वो ऐसे ऐसे करकर के जो वो बड़ी एहमकाना अंदाज में जो ऐसे ऐसे करते रहती थी कि निकोलियर बाम है हमारे पास आज वो चुप है आज वो कहीं दिखाई नहीं देती है मेरे को लेकिन पब्लिक में आज भी लोग यही कहते नजर आते हैं लोगों को तबाह करने की या अगर कहीं पे भी हम करेंगे तो उसका ज्यादा रियक्शन आएगा एक्शन होगा तक ही ए नाज ना जाने आंगन तेहरा तो होता है ना जैसे अभी हाल फिलाल में एक एकजामब्ल दे देती हूं अभी हाल फिलाल में हम सुन रहा हैं ना झाल जजट